नमस्कार मेरे प्यारे साथियों आपका बहुत-बहुत स्वागत है आपके अपने online platform day night classes पर दोस्तों आपको पता है कि आप लोगों के UPGK की पूरी सीरीज चल लही है जिसमें आपके हर एक topic को cover किया जा रहा है हर एक topic के साथ आपकी UP की current affair भी आपके हर exam से पहले 15 दिन या एक महिना पहले आपको पूरी-पूरी current affair UP की दिला दी जाएगी आपका वीडियो री एक्जाम और UP PSC ROARO अभी आपके calendar में आया तो नहीं था पर जल्दी ही बजट आने के बाद UPROARO का भी notification आप लोगों को देखने को मिल जाएगा ठीक है तो दोस्तों आज की class आपके उ आप लोगों के जिश पता होगी कि जो भी सोध संस्थान है आपके UP में पूरे 75 जिलो में हर जगह पर ज्यादा तर एक नएक सोध संस्थान है और आपके exam में इस से related question जरूर आता है अगर मतलब हो सकता है दूसरा हो पर जैसे आपके दो या चार shift होंगी तो एक इस topic से भ के प्रमुक सोध संस्थान पहला है आपका राष्ट्री वनस्पति अनुसंधान संस्थान ठीक है वनस्पति अनुसंधान संस्थान मतलब आपका यह कहां पर इस्थित है लखनव में इस्थित है इसको आप लोगों को याद रखना important है यह paper में पहले भी पूछा जा चुक में ही इस्थित है यह भी आपका important है यहाँ पर ओशिदी को लेकर सब research होती है और बनाई जाती है उनके उपर research होती है कि उसमें कैसे कैसे क्या क्या चीज रहेंगे Central Alu Research Station agriculture से related जितने भी question होते है पेपर होते है agriculture officer का हो गया या आपका UPTSC में टेक्निकल AGTA का होता है agriculture technical assistant का तो उसमें ऐसे question जो आपके फसल से related होते हैं या फिर सिचाई से related होते हैं तो वो question बहुत ज्यादा पूछे जाते हैं आगे देखते हैं केंद्री बक्री अनुसंधान संस्थान ये आपका important है ये भी आज आपके जितने भी मैं यहां पर बता रहूं देखे पेपर में ज्यादा तर पूछे जा चुके हैं और आप पेपर में आम जीवन में मतलब जिससे आप डेली पेपर पड़ते हैं तो उनका नाम अगर नहीं देखने में मिलता है या फिर कुछ ऐसा होता है कि वो हाली में निउस में रहे हो आपके समाचार में अगर वो हाली में रहे होते हैं टॉपिक में तो वो question उससे related जरूर पूछ लिया जाता है मिले को अदिखन नेश्ट है आपका भारती चंबला अनुसंदान सनस्थान कांपर आपका कांपूर में सतित आई दे°ि चंबरे साथ or related जो भी काम होता है चंबला आपका रिलेटड जो भी काम होगा वो आपका कानपूर में होता है थीक है इसको याद रखिए का चमडे का यूपी का मैंचेस्टर भी बोला जाता है कानपुर को और सारा चमडे का बिजनेस जद अतर कहां पर होता है कानपुर में होता है केंदरी काच एवं सिरामिक अनुसंधान वा प्रसार केंदर कहां पर है आपका खुर्जा में स्थित है कहां पर है खुर्जा में इंपॉटन्ट है यह आपसे बूचा जा सकता है केंदरी काच एवं सिरामिक अनुसंधान वा प्रसार केंदर कहां पर है आपका खुर्जा में स्थित है Central Leprosy Institute Central Leprosy Institute CLI यह आपका कहां परिस्तित है आपका आगरा में स्थित है आगरा में मैंने आपको बताया था आगरा में ताज महल है आगरा में आपका बटेश्वर मेला लगता है ठीक है तो कुछ चीजे हैं जो कि आपकी आने वाली क्लासेज में जिसे आपके मिसलेनियस MCQ चलेंगे जब आपकी मॉक टेस्ट करवाए जाएंगे UPGK के तो उसमें ये सब चीज़े एक साथ कवर की जाएंगी और साथी साथ आपको ये बता दूँ आपका करंट अफेर का UPGK का और करंट अफेर पूरे साल भर का या छे मेने का ये हर मेने का आपको चैनल पर रहेगा और ये भी आपको मेरी दॉरा आगे मिलता रहेगा अगर वीडियो अच्छी लग रही हो आप लोगों को जानकारी यूसपुल लग रही हो रहर की दाल पर यहाँ पर बहुत काम होता है ठीक है रहर की दाल पर यहाँ पर बहुत काम होता है आगे देखते है नेशनल बायो फर्टिलाइजर डेवलेमेंट सेंटर इसके ऊपर काम बहुत चला है देश में पूरे ही देश में बायो फर्टिलाइजर के ऊपर काम चला है पूरे देश में इसको जरूर ध्यान रखेगा यह आपके लिए बहुत important है क्योंकि जो भी चीज देश को विकास की तरफ ले जा रही हो ठीक है देश में कुछ बदलाव ला रही हो तो उससे related आपसे question जरूर पूछा जाएगा कोई इनसान से लेके कोई चीज हो कोई research institute कपड़े का कम आपको ज्यादा दर पता होगा कि जैसे आपके गली महले में दुकाने रहती है तो वहां पर कपड़ा कहां से आता है उनलों कहते है दिल्ली लुधियाना कमाल है ठीक है दिल्ली लुन तो उधर ही पढ़ता है आपका गाजियाबाद के पास का एरिया है त तो यह कहां पर है गाजियाबाद में है आपका भारती परशू चिकित्सा अनुसंधान संस्थान भारती परशू चिकित्सा विटनेरी के जो डॉक्टर होते है तो उनका अनुसंधान संस्थान कहां पर है आपका इज्जत नगर बरेली में यह आप याद रखे यह आपका इंपॉर्टेंट है भारती परशु चिकित्स अनुसंधान संस्थान कहां पर है इज्जत नगर बरेली में है कि आगे देखिए केंद्री पक्छी अनुसंधान संस्थान यह भी आपका तिके अब जानवर से रिलेटेड और पक्छियों से रिलेटेड जो अनुसंधान संस्थान नहीं आपका बूरेली इजजत नगर ठीक है याद रखेएगा आपको याद हो जाएगा दो चीजे जानवर से, पान अनसुन्धान एवं प्रसिक्षन केंद्र, पान सबसे ज़्यादा UP में कहां होता है, महोबा में होता है, बनर्सी पान खाया जाता है, महोबा में होता है, इसलिए पान अनुस्चन्धान संस्थान, ये पेपर में कोर्षन आ चुका है, UBSC के AGTA और UV वीडिय बारती सूचना परद्योग की संस्थान ये आपका इलहाबाद में है मतलब प्रयागराज ठीक है पेपर में प्रयागराज लिखा होगा आपके इलहाबाद नहीं लिखा होगा भारती सूचना प्रद्योग की संस्थान इलाबाद में इस्तित है भारती हदकर्धा तक्नीकी संस्थान ठीक है हदकर्धा तक्नीकी संस्थान कहां पर है वारानसी में है यह आप याद रखेगा इस वज़े से क्योंकि वारानसी में एक जिलाएवे कोदबाद में हदकर्धा यूपी का मेन अग्यामिण लगवधय、 क्वान सा है, हत्ध करधा ही फूषन है, लगवधय स्थित है, अगर आप से पूछा जाये शुगर केन रिशर्च कहां पर इस्थित है आई-ई-ई-ई-ई-ई-ई-ई-ई-ई-ई-ई-ई-ई-ई-ई-ई-ई-ई-ई-ई-ई-ई-ई-ई-ई-ई-ई-ई-ई-ई-ई-ई-ई-ई-ई-ई-ई-ई-ई-ई-ई-ई-ई-ई-ई-ई-ई-ई-ई-ई-ई-ई-ई-ई-ई-ई-ई-ई-ई-ई-ई है यह लखनाव में इस्थित है इसको इसके यहां से शुगर केन के ऊपर इसर्च होती यहां पर पूरा रिसर्च इंटिट्ट बना हुआ है शुगर केन का कहा पर लखनाव में बना हुग है भारती विष विज्ञ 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 अनुसांदान संस्थान ये भी आपका लखनाव में स्थित है लखनाव में है याद रखे गहाई इंप्पortern है ये चीज आपके लिए इंप्पोर्त्न है जो मैं लखनव में जित्ते विश्व संस्थान है उनको जरूर याद करके याद कर लिजेगा ध्यान देके याद करिए गोशीज को वो आपके इसलिए कामाने वाले हैं क्योंकि जाहिर सी बात है जित्ते इंपॉर्टेंट रहेंगे जित्ने भी आपके इंपॉर्टेंट देखे पैलियो बॉटनी आपका क्या होता है जो फॉसिल्स होते आपके मतलब जीवास होते हैं पुराने पेलपाद होके ठीक है मतलब जो पहले आपके प्लांट होते थे कुछ ऐसे प्लांट जो आप इस समय आपके लुप्त हो चुके एक तरह से आप कह सकते हैं तो उसे कहते हैं क्या पैलियो बॉटनी पैलियो बॉटनी कहते हैं चली आगे देखते हैं उसमें होता कि पैलियो बॉटनी में जरसल आप पाइए कहां जाते हैं ये आपके पत्थों में पाइजाते हैं जर असल वो पत्थों के बीच में देपारा फिर वो मिला है तो उससे पता किए पुराना ये फॉसल किस पे बाय का ऑर कितना पुराना है तो उससे पे खे INTER इंडियन टेक्नोलोजिकल रिसरस केंटर भी आपका लखनाओं में है ठीक है कहा पर है लखनाओं में स्तित है ये लखनाओं के याद कर लिए अच्छे से कि आपके पेपर में पूछे जाते हैं बहुत ज्यादा आगे देखते हैं कींद्री उपोष्न बागवानी संस्थान सब्ट्रॉपिकल केंद्री उपोष्न बागवानी संस्थान यहाँ सब ट्रॉफिकल जो आपके होटी कल्चर के प्लांट्स होता है ना उनके उपर यहां पर शोध होता है केंदरी उपोष में बागवानी संस्थान है ठीक है तो यह कहां पर है आपका यह भी लखनव में है याद करने यह होगी चीज़ है कि देखे उत्तर प्रदेश की आगे देखते हैं अक्या के बोलते हैं कि क्या बोलते हैं आप जल्दी से कंद्ध बॉक्स में बताइए शार्ट फॉर्म में इंग्लिश में क्या बोलते हैं इसको हम मुझे कमेंट बॉक्स में आप बताएगा उत्तर प्रदेश क्रसी अनुसंधान परिसत आगे देखते हैं अनुसंधान अभीकल्प एवं मानक संगठन ये कहां पर है आपका लखनों में ही है ठीक है अनुसंधान अभीकल्प एवं मानक संगठन ये आपका लखनों में इंपॉर्ट में इस्थित है आगे देखिए राष्ट्री सांस्कृतिक संपदा संद्रक्षन अनुसंधान साला लखनाओं में हैं ये भी आपका इंपॉर्टेंट है इसको याद करने योग है इसको याद कर लीजेगा याद कर लीजेगा इलहाबाद में इस्थित है तो यह कुछ ऐसे सोज संस्थान थे जिनको आपके पिपर में पूछा जाता है ठीक है तो इनको अच्छे से याद कर लिजेगा एक दो बार आप वीडियो देखेंगे अपने नोट्स बनाएंगे तो आपको वैसे भी याद हो जाएगा कुछी से करिए कि सभी को आप एक बार गुगल ऑडल के गुगल पे सर्च करके एक बार देख लिजेगा तो उसकी फोटो आपको दीखती है फोटो में वह नाम लिखा होता है औफिस की फोटो होती उसके उपन नाम लिखा होता आपको वहीं से याद हो जायेगा C Finnish राश्ट आपको वो चीज और अच्छे से याद हो जाएगे दोस्तो आप मेरी बात अगर अच्छे से समझ रहे हैं आपको मेरी दौरा बताई गई जानकारिया अच्छी लग रही है तो प्लीज वीडियो को लाइक कर दिजेगा और चैनल को सस्काइब कर दिजेगा तो चलिए आज की class को यही पर समाब्त करते हैं जय हिंद जय भारत